वेलकम फ्रेंड्स. देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ये है वीडियो है वह कंपनी अधिनियम जो हमारा 2013 है, उस 2000 कंपनी अधिनियम 2013 का वीडियो पार्ट नंबर टू है। इससे पहले हमने वीडियो पार्ट नंबर वन बना दिया है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से वीडियो पार्ट नंबर वन देख सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, हम वीडियो पार्ट नंबर टू की बात करें तो हम इसमें बात करने वाले हैं एक कंपनी को जब हम स्थापित करेंगे तो हमें किन किन प्रक्रियाओं से होकर गुजरना पड़ेगा। एक कंपनी का हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसका रजिस्ट्रेशन हम किस प्रकार से कर सकते हैं, एक लीगली वैध कंपनी का हम रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करवा सकते हैं, उसकी पूरी प्रक्रिया के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, कंपनी का अगर गठन की बात करें, कंपनी फॉर्मेशन की बात करें तो सबसे पहले हमें चाहिए एक DIN और DSC प्राप्त करना होगा। आज के डिजिटल युग को देखते हुए सर्वप्रथम कंपनी को जो कंपनी के जो डायरेक्टर हैं उसके डायरेक्टर को बनाने, डायरेक्टर बनाने के लिए सबसे पहले डायरेक्टर को चाहिए डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर यानी DIN नंबर, यानी और उसके अलावा जो डायरेक्टर को चाहिए digital signature certificate प्राप्त करने के लिए आवेदन करना होगा। तो सबसे पहले क्या करना होगा, DIN यानी डिजिटल आइडेंटिफिकेशन नंबर और DSC प्राप्त करना होगा, digital signature certificate, इसके लिए आवेदन करना होगा। क्योंकि जो कंपनी के जितने भी कार्य किए जाएंगे कंपनी अधिनियम 2013 के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में किए जाएंगे, और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जब कार्य किए जाते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कार्य करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक ही सिग्नेचर होने चाहिए। साथ ही साथ जो कंपनी के डायरेक्टर होते हैं, जो दिन प्रतिदिन के कार्य को संभालते हैं, उनको केंद्र सरकार जो है डिजिटल आइडेंटिफिकेशन नंबर देती है, जिसके लिए हमें सर्वप्रथम आवेदन करना होगा। उसके बाद चयनित नाम की उपलब्धता का पता करना होगा। जो हम कंपनी का नाम देखो, जिस नाम से हम कंपनी को खोलना चाह रहे हैं उस नाम की उपलब्धता का पता करना होगा कि, कि उस नाम से कोई कंपनी है तो नहीं। अगर कंपनी निजी कंपनी है तो नाम कंपनी, जो नाम कंपनी का रखा जा रहा है उस नाम की कोई और कंपनी तो नहीं है, इसका पता करना होता है। एक समान नाम की दो कंपनियां नहीं खोली जा सकती है। अगर एक समान नाम की अगर कोई दो कंपनी खोली जानी है तो पहले जिस नाम से कंपनी खोली जाती जा रही है उस नाम से दूसरी अगर कंपनी खोली जा रही है तो पहले वाली कंपनी से हमें N O C, N O C लेना होगा, जिसे हम बोलते हैं No objection certificate. No objection certificate लेना होगा, जिसमें वह क्लियरेंस ही कहेगा कि आप कंपनी खोल सकते हो, इस नाम से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा जो हमें चाहिए एक MOA बनाना होगा। MOA क्या होता है? MOA की फुल फॉर्म है फ्रेंड्स memorandum of association. इसकी बात करें तो संस्था का भय बहिर्नियम निर्यम कहते हैं इसको हिंदी में। तो MOA में एक कंपनी की सभी जा, जानकारियों को तैयार किया जाता है, जिसमें कंपनी का नाम लिखा होता है, प्रदत्त पूंजी लिखी होती है कि वह कितनी प्रदत्त पूंजी रखेगी, कंपनी का काम लिखा होगा कि वह कौन सा काम करेगी, डायरेक्टर का नाम लिखा होगा, कौन कौन उसमें डायरेक्टर बनेगा, कंपनी का स्थान लिखा होगा, वह कौन सी जगह खोली जाएगी, कंपनी का उद्देश्य लिखा जाएगा, किस उद्देश्य से कंपनी खोली जा रही है, डायरेक्टर की संख्या लिखी जाएगी, मतलब DIN नंबर भी लिखा लिखना होगा, DSC नंबर, DSC इत्यादि की जानकारी भी MOA में होती है। अर्थात MOA में कंपनी की बुनियादी जानकारी लिखी जाती है, जिस जानकारी का कंपनी उल्लंघन नहीं कर सकती है। एक MOA को कंपनी रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर्ड करवाना होता है, मतलब कंपनी का जब हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो MOA को वहाँ पर पेश करना होता अनिवार्य है। आगे हम बात करते हैं AOA। AOA और होता है फ्रेंड्स, जिसका फुल फॉर्म की बात करें तो उसे बोलते हैं आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, यानी कंपनी का नियम, कंपनी का मकसद और कंपनी की कार्य प्रणाली को बताने वाला दस्तावेज यह AOA होता है। इसमें लिखा रहता है कि डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट कैसे किया जाएगा, वित्तीय खाते किस प्रकार से रखे जाएंगे, शेयर की प्रथा, शेयर के प्रकार, शेयर इशू किए जाएंगे, किस प्रकार से इशू किए जाएंगे इत्यादि जानकारी इसमें लिखी होती है। मतलब AOA जो है उसमें कंपनी की आंतरिक जानकारी रखी जाती है, और जबकि MOA जो होता है उसमें कंपनी की बाह्य जानकारी रखी जाती है। आगे हम बात करते हैं कंपनी का रजिस्ट्रार के पास आवेदन करना। जब हमारा MOA और AO तैयार हो जाता है तो तैयार होने के बाद कंपनी के रजिस्ट्रार के लिए रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन करना होता है और कंपनी रजिस्ट्रार के पास आवेदन करते हैं। प्रत्येक राज्य में अपने राज्य के क्षेत्र का जितने भी कंपनी होता है उन कंपनियों का रजिस्ट्रेशन कार्यालय होता है। और ये रजिस्ट्रेशन जो है हम रजिस्ट्रेशन करने के लिए हम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और ऑफलाइन माध्यम से भी रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही रजिस्ट्रेशन की फ़ीस भी जमा करवानी होती है। उसके बाद कंपनी रजिस्ट्रार सभी दस्तावेजों की जांच करता है। निगम प्रमाण पत्र, जब कंपनी रजिस्ट्रार सभी दस्तावेजों की जांच कर लेता है और उसे लगता है कि सभी दस्तावेज सही हैं तो कंपनी का जो रजिस्ट्रार होता है वह 30 दिनों के अंदर अंदर निगम प्रमाण पत्र certificates of incorporation जारी कर देता है और वह सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो देता है वह देता है कंपनी के डायरेक्टर को।
आगे हम बात करते हैं कंपनी के अंदर कितने प्रकार की बैठक होती है, कौन-कौन सी बैठक कंपनी के अंतर्गत की जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, कंपनी के अंदर बात करें तो बैठक की, तो कंपनी मीटिंग्स की बात करें, बैठक को कुछ महत्वपूर्ण मामलों पर चर्चा करने और उठाए गए प्रश्नों का पर अपनी राय व्यक्त करने के उद्देश्य से एक विशेष स्थान पर कई व्यक्तियों की मंडली होती है। बैठक को कंपनी अधिनियम 2000 कंपनी अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार आयोजित किया जाता है। कंपनी अधिनियम 2013 के अनुसार एक कंपनी में समय-समय पर निम्नलिखित प्रकार की बैठकें आयोजित की जाती है। कौन-कौन सी प्रकार की? तो सबसे पहले हम जानते हैं वैधानिक बैठक, जिसे हम बोलते हैं statutory meeting. वैधानिक बैठक की बात करें तो यह बैठक कंपनी के जीवन काल में एक बार ही बुलाई जाती है। पूरे जीव जब तक कंपनी खोली जाएगी, चाहे कंपनी वो 200 वर्ष ही चले, 200 वर्ष में सिर्फ एक ही बार वह मीटिंग खोल मीटिंग बुलाई जाती है, जो कि व्यवसाय के प्रारंभ होने के बाद बुलाई जाती है और आयोजित होने वाली यह शेयर धारकों की पहली मीटिंग होती है। कंपनी को व्यवसाय प्रारंभ होने के तिथि के छः माह के भीतर भीतर इस प्रकार की बैठक का आयोजन करना अनिवार्य है। यह बैठक कंपनी के से संबंधित मामलों के बारे में कंपनी से संबंधित मामलों के बारे में बताने के लिए आयोजित की जाती है। यह बैठक संवैधानिक बैठक भी कहते हैं हिंदी में इसको। आगे हम बात करते हैं AGM की। AGM यानी वार्षिक आम बैठक हिंदी में इसे बोलते हैं। AGM कंपनी में प्रतिवर्ष बुलाई जाती है, साल में एक बार बुलाई जाती है और यह एक औपचारिक बैठक होती है। AGM में वर्तमान संचालक दीर्घकालीन योजनाओं और रणनीति और वित्तीय डेटा विश्लेषण से संबंधित जो भी जानकारी होती है उन जानकारी को शेयर होल्डर के साथ बैठक में आयोजित जो है शेयर करते हैं, मतलब शेयर होल्डर को उनकी जानकारी के बारे में बताते हैं। उसके बाद आती है असाधारण सामान्य बैठक। असाधारण सामान्य बैठक की बात करें तो इसमें बोलते हैं extra ordinary extra ordinary general meeting EGM. EGM की बात करें तो EGM सामान्य तौर पर तत्काल और विशेष व्यवसाय लेन देन पर चर्चा करने के लिए बुलाई जाती है। इसे जिसे AGM पर चर्चा करने के लिए स्थगित नहीं किया जा सकता, मतलब उसके लिए हम AGM का इंतज़ार नहीं कर सकते। उसे तत्काल कोई अगर व्यावसायिक लेन देन से संबंधित कोई चर्चा करनी है तो EGM बुलाई जाती है। यह बैठक केवल विशेष व्यावसायिक लेन देन और तत्काल मुद्दों के लिए आयोजित की जाती है, जिसे तत्काल हल किया जाना है। आगे हम बात करते हैं वर्ग बैठक यानी क्लास मीटिंग। क्लास मीटिंग भी होती है फ्रेंड्स, जिसे हम बात करें तो वर्ग बैठक वह बैठक होती है जो किसी विशेष वर्ग शेयर धारकों द्वारा आयोजित की जाती है। जैसे समता अंश धारकों ने बैठकर मीटिंग रख ली अपनी खुद की पर्सनल, इसी तरह केवल ऋण पत्र धारकों ने रख ली या प्रेफरेंस शेयर वालों ने रख ली। इस प्रकार से अपनी एक प्रत्येक क्लास वर्ग होते हैं वो अपनी खुद की स्वयं की बैठक रखते हैं। यह बैठक शेयर धारकों के अधिकारों में बदलाव करने के लिए आयोजित की जाती है। मतलब जो भी शेयर धारक है या ऋण पत्र धारक है, अपने जो भी अधिकार होते हैं उनमें कुछ संशोधन करने के लिए रखते हैं। आगे हम बात करते हैं लेन देन या बैठक, लेनदारों की बैठक। ये क्रेडिटर्स की मीटिंग होती है। जब कंपनी लेनदारों की व्यवस्था में कोई परिवर्तन करती है या लेनदारों की नीतियों में कोई परिवर्तन करती है तो इस प्रकार की बैठक का आयोजित करती है कंपनी। आगे हम बात करते हैं निर्देशकों की बैठक यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग के बारे में। इस प्रकार की बैठक कंपनी में अक्सर आयोजित होती रहती है। इन बैठकों में कंपनी के व्यवसाय की उचित संचालन करने के लिए सभी महत्वपूर्ण मामलों और नीतियों पर चर्चा की जाती है। शेयर होल्डर की बैठक कब, कहाँ, कौन कैसे कौन कैसे कौन से निर्णय लेने होते हैं, इस प्रकार की चर्चा के लिए डायरेक्टर मीटिंग होती है। मतलब इसमें सिर्फ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ही भाग लेते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको जो company act है उसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। कंपनी अधिनियम 2013 की हमने बात की थी और ये कंपनी अधिनियम 2013 का वीडियो पार्ट नंबर जो है दूसरा है। कंपनी अधिनियम 2013 का वीडियो पार्ट नंबर वन देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम इसी तरीके से आपको हिंदी माध्यम से सरल भाषा में आपको जानकारी उपलब्ध करवाते हैं और आपको वीडियो को सब्सक्राइब करके जाना है।